हेलो गाइस, इस कहानी के सेकंड पार्ट में आपका स्वागत है। फर्स्ट पार्ट में कल मैंने आप लोगों को बताया था कि किस तरह से जेफरी ने अपनी पहली वाइफ रीटा और बाद में उसकी बेटियों के ऊपर अत्याचार किए, सेक्सुअली उसकी बेटियों को अब्यूज़ किया। बाद में उसने मार्था नाम की एक औरत से शादी की। शादी के बाद इसने मार्था का एक बार पूरा गला काट दिया था, लेकिन वो ज़िंदा बच गई। उसके बाद ये मार्था नाम की औरत गायब हो गई। गायब होने के बाद पुलिस को कभी भी पता नहीं चला कि मार्था के साथ आखिर हुआ क्या था। अब ये जो जेफरी नाम का व्यक्ति था, ये अपने पड़ोस में रहने वाली एक लुइस नाम की औरत के बुरी तरह से पीछे पड़ा हुआ था। ये लुइस नाम की इस महिला से लगातार डेट पर चलने के लिए कह रहा था, लेकिन लुइस को ये सारी चीज़ें पसंद नहीं थी, वो लगातार मना करती आ रही थी। एक बार इसने लुइस के साथ ज़बरदस्ती उसके घर में घुसकर बदतमीजी भी की और उसके बाद से लुइस ने साफ मना कर दिया था कि तुम कभी भी मुझसे बात मत करना। इसके बाद जेफरी ने लुइस को धमकी दी और वो वहाँ से चला गया। इससे आगे की स्टोरी आज मैं आपको सुनाने वाली हूँ, तो चलते हैं हम सीधे अपनी स्टोरी की तरफ। अगर आपने पहला पार्ट नहीं सुना है तो प्लीज़ आप पहला पार्ट भी पहले पूरा सुन लीजिए, तभी आपको आगे की स्टोरी समझ में आएगी। तो अब लुइस के घर से बाहर निकलने के बाद जो जेफरी नाम का ये व्यक्ति था, ये अपने घर पहुंचा और बाद में ये अपने घर को भी छोड़कर कहीं चला गया। जब लुइस को ये बात पता चली तो ये उसके लिए एक बहुत ही बड़े रिलीफ की बात थी, वो बहुत ज़्यादा खुश हुई। इसके अलावा जो पास पड़ोस के लोग थे वो भी जेफरी के जाने से बहुत ज़्यादा खुश थे। उन्हें लग रहा था कि फाइनली ये क्रीपी व्यक्ति यहाँ से जा चुका है। इसके बाद कई सालों तक लुइस ने जेफरी को नहीं देखा। उसको लगा कि शायद बुरे सपने की तरह मुझे इस जेफरी को भूल जाना चाहिए। फिर धीरे धीरे समय गुजरता रहा और उसके बाद 2011 का साल आ गया। अब इस पॉइंट पर जो जेफरी था वो 59 इयर्स का हो चुका था और दूसरी तरफ जो लुइस थी उसकी उम्र थी इस समय 61 इयर्स। जेफरी अब एक दूसरी रिमोट लोकेशन में रहने के लिए जा चुका था। ये जो रिमोट लोकेशन थी ये बस टेक्सास के बाहर ही थी और ये एक काफ़ी एकांत वाला एरिया था, यानी कि एक रिमोट सी लोकेशन थी। इधर जो दूसरी तरफ लुइस थी वो अपनी अकेली ज़िंदगी आराम से जी रही थी, वो बहुत ज़्यादा खुश थी। जैसा मैंने आपको बताया था कि उसे इसी तरह का जीवन पसंद था। वो जेफरी को धीरे धीरे भूल चुकी थी। अब जेफरी वाली घटना हुए सिक्स इयर्स बीत चुके थे। दूसरी तरफ जो जेफरी था ये डेफिनेटली लुइस को नहीं भूला था। पिछले छः सालों से उसने दुश्मनी पाल रखी थी लुइस के खिलाफ। उसे लग रहा था कि लुइस ने उसके साथ गलत किया। हालांकि लुइस ने हमेशा पोलाइटली उसको मना किया कि मुझे डेट में नहीं जाना है। एक बार इसने लुइस के घर में घुसकर उसके साथ बदतमीजी की, जिसका लुइस को विरोध करना ही था, लेकिन जेफरी को ऐसा लग रहा था कि लुइस ने विरोध करके ठीक नहीं किया और उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, उसे मेरे साथ डेट पर चलना चाहिए था। अब जैसा मैंने आपको बताया था कि जेफरी तो एक साइकोपैथ था, वो अपने आप को कभी भी गलत नहीं समझता था। उसे लगता था कि मैं ठीक हूँ और मेरे साथ ही अत्याचार हो रहा है। अब फर्स्ट मार्च 2011 का दिन आया। उस दिन जेफरी छः सालों के बाद अचानक से लुइस के घर पर पहुंचा।
अब तक क्योंकि छः साल गुजर चुके थे, जब लुइस ने अचानक से जेफरी को देखा तो वो उसको देखकर बहुत ज़्यादा चौंक गई। पहले तो उसको पहचानी ही नहीं, छः साल हो चुके थे, लेकिन जब उसने ध्यान से देखा तो उसको सब कुछ याद आ गया। लेकिन वो इतनी ज़्यादा पोलाइट थी, इतनी ज़्यादा सीधी थी कि उसे लगा कि चलो कोई बात नहीं, छः साल बाद आया है, मैं उसके साथ अच्छा बिहेव करती हूँ। उसने उसको हाई किया, हाथ हिलाकर उसका स्वागत किया, उसको देखकर स्माइल किया। लेकिन बाद में लुइस ने नोटिस किया कि जो जेफरी है वो बहुत अलग नज़र आ रहा है। उसकी आंखों में एक तरह की वहशत थी, यानी कि वो बहुत ज़्यादा जंगली नज़र आ रहा था। अब वो चाहती थी कि वो पीछे मुड़ जाए और अपने घर में जाकर अपना दरवाज़ा बंद कर ले, लेकिन जेफरी बहुत तेज़ था। वो तुरंत ही लुइस के घर में घुस गया और उसके बाद उसने लुइस के चेहरे पर सीधे उसकी आंखों में पेपर स्प्रे से स्प्रे कर दिया। अब आप समझ ही सकते हैं कि ये उसके लिए कितना ज़्यादा पीड़ादायक रहा होगा। इतना ज़्यादा पेपर स्प्रे आंखों में जाने के कारण लुइस पूरी तरह से बेहाल हो गई। वो अपनी आंखें मलने लगी, दर्द में चिल्लाने लगी, लेकिन आसपास क्योंकि दूर दूर तक कोई और नेबर नहीं था, इसलिए कोई भी उसकी आवाज़ नहीं सुन पा रहा था। लेकिन लुइस ने हिम्मत नहीं हारी, वो पीछे के दरवाजे की तरफ भागी, उसने पीछे का दरवाज़ा खोला और वहाँ से बाहर भागने लगी। उस घर में क्योंकि वो पिछले सिक्सटी ईयर्स से रहती चली आ रही थी, इसलिए उसको उस घर का पूरा अंदाज़ा था। भले ही उसकी आंखें काम नहीं कर रही थी, लेकिन फिर भी वो अंदाजे से बिल्कुल सही डायरेक्शन में भागी थी। वो भागती रही, लेकिन भागते भागते जहाँ पर उसकी प्रॉपर्टी ख़त्म होती थी वहाँ पर एक वायर्ड बाउंड्री लगी हुई थी, यानी कि तारों वाली बाड़ लगी हुई थी। अब उसको इस बाड़ को क्रॉस करना था। उसने हिम्मत नहीं हारी, वो जल्दी जल्दी उस बाड़ को अपने हाथों से हटाने लगी और उसमें से बाहर निकलने की कोशिश करने लगी। लेकिन तब तक जेफरी वहाँ पर पहुँच चुका था। उसने लुइस को घसीटा। लुइस के हाथ उस समय तक पूरी तरह से कट चुके थे उन बाड़ों से। अब वो लुइस को घसीटता हुआ घर के अंदर लाया, उसको ज़मीन पर पटका और उसके बाद जेफरी ने लुइस को शैकल्स पहनाने की कोशिश की। शैकल्स एक तरह की बेड़ियाँ होती हैं जो जेल में कैदियों को लगाई जाती हैं, जो ज़्यादा खतरनाक कैदी होते हैं उनको लगाई जाती है। तो वो शैकल्स पहनाने की कोशिश की, लेकिन लुइस लगातार विरोध कर रही थी, वो शैकल पहनने के लिए तैयार नहीं थी। तो उसी समय जेफरी किचन में गया, वहाँ पर पड़ा हुआ एक बेलन वो लेकर आया। फिर उस बेलन से वो लुइस के चेहरे पर और उसके सिर पर लगातार वार करने लगा, उसे बुरी तरीके से पीटने लगा। लुइस को जब यह एहसास हुआ कि ये मुझे मेरे किचन से लाए हुए रोलिंग पिन से या बेलन से पीट रहा है, तो उसको इस बात का ज़्यादा दुख हुआ कि ये जो बेलन था ये उसकी माँ का था और ये चीज़ उसको ज़्यादा हर्ट कर रही थी। इसके बाद अब जेफरी लुइस से पूछने लगा कि तुम्हारे घर में डक्ट टेप कहाँ रखा है। वो चाहता था कि डक्ट टेप लाकर अब वो लुइस को उस डक्ट टेप से बांध दे, लेकिन लुइस ने भी समझदारी से काम लिया। उसने जेफरी को नहीं बताया कि डक्ट टेप कहाँ पर रखा है। अब जेफरी को और ज़्यादा गुस्सा आने लगा। वो दूसरे कमरे में गया, वहाँ से वो एक्सटेंशन कॉर्ड लाया।
उसके तार उसने काटे और उसके बाद उन तारों की सहायता से इसने लुइस की कलाइयाँ बाँध दी और उसके पैर में तो पहले से ही बेड़ियाँ लगी हुई थी। इसके बाद जेफरी मेन डोर खोलकर बाहर निकला, वो अपनी गाड़ी तक पहुंचा। अपनी गाड़ी से वो डक्ट टेप निकालने लगा जिसकी सहायता से अब वो लुइस को आगे बांधता। इधर जो लुइस थी इसको वो कहकर गया था कि तुम बिल्कुल भी मत हिलना, लेकिन लुइस शांत रहने वाली नहीं थी। भले ही उसकी उम्र 61 ईयर्स थी, लेकिन फिर भी वो बहुत ज़्यादा हिम्मती थी। क्योंकि वो पतली दुबली थी, उसने अपने हाथ किसी तरह से उन तारों में से बाहर निकाल लिए और उसके बाद वो मेन डोर खोल कर बाहर की तरफ उल्टी दिशा में भागी। यानी कि एक तरफ तो जेफरी की गाड़ी खड़ी हुई थी, उसमें से वो डक्ट टेप निकाल रहा था, उससे दूसरी डायरेक्शन में अब लुइस बहुत तेज़ी से भागने लगी। लेकिन वो कितनी तेज़ी से भागती, उसके पैरों में तो बेड़ियाँ पड़ी हुई थी। इधर जो जेफरी था उसने उसको भागते हुए नहीं देखा, वो डक्ट टेप निकाल कर घर के अंदर पहुंचा और तब उसने नोटिस किया कि वहाँ पर लुइस नहीं है। फिर जब वो बाहर आया तो उसने देखा कि उससे दूर से लुइस भागती हुई दिख रही थी, वो सड़क से नीचे की तरफ भागी जा रही थी। और अब ये देखकर जेफरी को और भी ज़्यादा गुस्सा आ गया। वो तुरंत अपनी गाड़ी में बैठा, अपनी गाड़ी में बैठकर उसने लुइस का पीछा किया और लुइस की किस्मत भी इतनी ख़राब थी कि सड़क पर उस समय कोई नहीं था और ना ही आसपास कोई पड़ोसी था। अब जेफरी अपनी गाड़ी चलाता हुआ लुइस के करीब पहुंच गया। वो तुरंत अपनी गाड़ी से बाहर कूदा। उसने भागती हुई लुइस से कहा कि मेरे हाथ में गन है और मैं तुम्हें तुरंत ही शूट कर दूंगा अगर तुम अभी नहीं रुकोगी। और वाकई में उसके हाथ में गन थी। अब लुइस तुरंत ही रुक गई। उसे लग रहा था कि ये सच में मुझे गोली मार देगा। वैसे भी वो बचने वाली नहीं थी, वो उसे कार से भी टक्कर मार सकता था और वो उसको वैसे भी पकड़ ही लेता, क्योंकि बेड़ियाँ लगी होने की वजह से वो धीरे धीरे ही दौड़ पा रही थी। अब जेफरी ने लुइस को पकड़ा, वो उसको घसीटता हुआ लाया और अपनी गाड़ी की डिक्की में उसको बंद कर दिया। इस बार डिक्की में बंद करने से पहले उसने लुइस के हाथों में हथकड़ियाँ लगा दी थी और साथ ही उसके मुंह पर डक्ट टेप अच्छी तरीके से लगा दिया था। अब यहाँ से दो घंटे की जर्नी करके जेफरी लुइस को उस जगह पर लाया जहाँ फ़िलहाल वो रहता था। ये जगह थी कॉर्सिकाना में और अब यहाँ पर लुइस का नाइटमेयर शुरू होने वाला था। लुइस को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि वो कहाँ पर है, क्योंकि अभी तक वो गाड़ी की डिक्की में बंद थी, उसको वहाँ से कुछ भी नहीं दिख रहा था। वो बस अंदाज़ा लगा रही थी कि शायद ये मुझे अपने घर लेकर आ रहा है। जब गाड़ी का ट्रंक खुला तो लुइस ने अपने आप को एक गैरेज में पाया। वो जो गैरेज था वो बहुत ज़्यादा गंदा था, बहुत ज़्यादा क्लटर्ड था, हर जगह वहाँ पर मशीन्स बिखरी हुई थी और जो छत थी उससे तरह तरह की चेन्स लटकी हुई थी। इसके अलावा वहाँ पर घर पर ही बनाया हुआ एक डियर स्किनिंग डिवाइस था, यानी कि जिससे डियर की खाल निकाली जाती है। इस तरह की कोई चीज़ लुइस ने पहले अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी थी। अब ये जो डियर स्किनिंग डिवाइस थी जो कि मैं आपको पिक्चर में दिखा रही हूँ, इसमें डियर को टांग कर बाद में उसकी खाल वगैरह उतारी जाती है और उसको कट किया जाता है। तो अब आपको पता ही है कि यहाँ पर ये डियर स्किनिंग डिवाइस क्यों मौजूद थी, क्योंकि अब इस पर जेफरी लुइस को लटकाने वाला था। उसने ऐसा ही किया।
उसने लुइस को ज़बरदस्ती घसीट कर इस डियर स्किनिंग डिवाइस पर लटका दिया और वो भी उसके हाथों के सहारे। तो अब लुइस को इस डिवाइस पर लटका दिया गया था। उसके हाथ अब बिल्कुल स्ट्रेट थे और उसकी पूरी बॉडी का वजन उसके हाथों पर पड़ रहा था। तो आप समझ ही सकते हैं कि इस समय उसकी क्या हालत रही होगी। इसके अलावा जेफरी ने उसको नेकेड कर दिया था, उसके सारे कपड़े उतार दिए थे और ये उसके लिए बहुत ज़्यादा ह्यूमिलिएटिंग था क्योंकि जो लुइस थी वो एक वर्जिन थी, उसने कभी ना तो शादी की थी ना उसका कोई बॉयफ्रेंड था, उसने कभी भी किसी के भी सामने अपने पूरे कपड़े नहीं उतारे थे। ये उसके लिए एक बहुत ही डीग्रेडिंग सिचुएशन थी। अब अपने आप को इस स्थिति में पाकर जो लुइस थी वो बहुत ज़्यादा रोने लगी और जब वो रो रही थी तो जेफरी उसका मजाक उड़ाने लगा, उसकी नकल करने लगा, कहने लगा कि तुम कितनी बेवकूफ़ हो, तुम ऐसे रो रही हो, तुम बच्चों की तरह रो रही हो। उसके बाद लुइस ने प्रार्थना करनी शुरू कर दी। वो पूरे रास्ते भी प्रार्थना करती हुई आई थी कि मुझे इस सिचुएशन से किसी प्रकार भी भगवान निकाल लो। और जब वो भगवान से प्रार्थना करने लगी तो इस सिचुएशन का भी जेफरी बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाने लगा। उसने कहा कि अब मैं जो तुम्हारे साथ करने वाला हूँ उसको करने के बाद तुम्हारा भगवान से खुद ही विश्वास उठ जाएगा। अब आगे ये कहानी और ज़्यादा डिस्ट्रेसिंग होने वाली है। हालांकि ये कहानी यहाँ तक भी बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेसिंग थी, लेकिन अब यहाँ से जेफरी जो कांड करने वाला था वो और ज़्यादा डरा देने वाले थे। अब जेफरी तरह तरह के टॉर्चर डिवाइसेस ला चुका था। वो अब लुइस को सेक्सुअली अब्यूज़ कर रहा था, उसके ऊपर डिफरेंट टॉर्चर डिवाइसेस यूज़ कर रहा था और उसके बाद वो एक कोड़ा लेकर आया। उस कोड़े में लाल रंग के छोटे छोटे कांटे लगे हुए थे। वो लुइस को इस कोड़े की सहायता से बुरी तरह से पीटने लगा। हालांकि लुइस कोशिश कर रही थी कि वो ना चीखे, क्योंकि उसे पता था वो जितनी बार चीख रही है उतनी बार जेफरी को अच्छा लग रहा है, लेकिन उसको इतना ज़्यादा दर्द हो रहा था कि उसके मुंह से अपने आप ही चीखें निकल जा रही थी। अब आप समझ सकते हैं कि लुइस की उस समय क्या हालत रही होगी। वो अपने हाथों के सहारे उस डिवाइस से लटकी हुई थी और उसके ऊपर तरह तरह के टॉर्चर किए जा रहे थे। उसको लग रहा था कि पता नहीं कितने घंटे बीत चुके हैं, लेकिन फिर फाइनली जेफरी ने लुइस को उस डिवाइस से नीचे उतारा, उसको ज़मीन पर लिटाया, उसके हाथों में जो हथकड़ियाँ थी वो निकाली और उसके बाद उसको मेन हाउस में लेकर गया, यानी कि जिस घर में वो रहता था। वहाँ पर उसने इसको बाथरूम में बंद कर दिया। उसने कहा कि तुम अपनी सफाई कर लो। और तब पहली बार ये हुआ था कि लुइस को एक शीशा देखने का मौका मिला था और जब उसने शीशे में अपनी शक्ल देखी, अपनी चोटों को देखा, तो उसको पता चला कि उसके शरीर पर हर जगह कट्स लगे हुए थे और हर जगह नील पड़े हुए थे। इसके अलावा लुइस का चेहरा भी बुरी तरीके से घायल था, क्योंकि उसको जेफरी ने अभी तो मारा ही था। लुइस के घर पर जेफरी ने उसके ऊपर बेलन से अटैक किया था और बार बार उसके चेहरे पर वार किए थे। वो अपना चेहरा मिरर में देखकर पहचान ही नहीं पा रही थी। लुइस की एक आंख इतनी ज़्यादा सूज चुकी थी कि उसको लग रहा था कि शायद वो कभी भी उस आंख से देख नहीं पाएगी, शायद वो आंख हमेशा के लिए ख़राब हो जाएगी। इसके अलावा जो लुइस थी वो इतनी देर तक अपने हाथों के सहारे लटकी रही थी कि उसको दर्द तो हो ही रहा था, जो कि होना बिल्कुल नेचुरल भी है, लेकिन उसका जो एक हाथ था वो फ्रैक्चर हो गया था और साथ ही उसका जो एक कंधा था, उसका जो शोल्डर था वो डिसलोकेट हो गया था। तो आप समझ ही सकते हैं कि उसके शोल्डर में, उसके हाथ में कितना ज़्यादा दर्द होगा। अब जब लुइस शावर लेके उस बाथरूम से बाहर आई, तब जेफरी ने अपने कुछ कपड़े उसे पहनने के लिए दिए, जो कि लुइस बिल्कुल भी नहीं पहनना चाहती थी क्योंकि वो जेफरी के कपड़े थे, लेकिन उसको पहनने ही पड़े क्योंकि उसे अपने आप को कवर भी करना था। अब उसने कहा लुइस को कि तुम बेड पर जाके सो जाओ, और वो भी उसके बगल में जाकर सो गया। अब ये भी एक बहुत ही आश्चर्य की बात है कि इतना सैडिस्टिक पर्सन जिसने अभी-अभी एक दूसरे व्यक्ति को इतना टॉर्चर किया है, वो कैसे इतने आराम से सो सकता है। लुइस को बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही थी, वो बहुत ज़्यादा दुखी थी। वो अपने घर से पहली बार एक रात के लिए बाहर रही थी, अभी तक वो कभी भी अपने घर से बाहर नहीं सोई थी और अब उसको इतना कुछ झेलना पड़ रहा था। अब हम डे टू पर चलते हैं। अब लुइस को उस बेडरूम से बाहर लेकर गया जेफरी और उससे कहा कि मुझे एक दुकान तक जाना है, मुझे कुछ पैडलॉक्स खरीदने हैं, यानी कि ताले। तो अब लुइस को दोबारा से गैरेज में लेकर जाया गया। उस समय लुइस सोच रही थी कि शायद अब उसको दोबारा से उस डिवाइस पर लटका दिया जाएगा। अब वो भगवान से बहुत ज़्यादा प्रार्थना कर रही थी कि मुझे दोबारा उस डिवाइस पर ना लटकाया जाए। उसे पता था कि अब वो उसको झेल नहीं पाएगी क्योंकि उसका शोल्डर भी डिसलोकेट हो चुका था, उसका हाथ फ्रैक्चर था। लेकिन अब जेफरी ने उसको एक नई चीज़ दिखाई। ये एक छोटा सा बॉक्स था, ऐसा बॉक्स जैसे कि ताबूत होता है जिसमें लाशों को रखकर उसे ज़मीन में दफना दिया जाता है। तो इस तरह का एक बॉक्स था, उसे दिखाकर जेफरी हंसने लगा। उसने कहा कि अब तुम्हारे पास दो ऑप्शन हैं, तुम्हें उस डिवाइस पर लटकना है या इसके अंदर रहना है। अब लुइस ने देर ना करते हुए तुरंत ये कहा कि नहीं, मुझे इस बॉक्स में बंद कर दो, लेकिन अब मुझे उस डिवाइस पर मत लटकाना। अब जेफरी ने लुइस को उस ताबूत जैसे डिब्बे में बंद कर दिया, फिर उसको एक वर्क बेंच के नीचे सरका दिया और उसके बाद ताला वगैरह लगाकर वो स्टोर में कुछ सामान खरीदने के लिए चला गया। इधर जो लुइस थी उसको समझ में नहीं आ रहा था कि कितना वक्त बीत गया, क्योंकि जब आप एक ऐसी सिचुएशन में होते हैं तो आपको वक्त अलग तरीके से बीतता हुआ नज़र आता है, शायद आपको वक्त बहुत लंबा लगता है। फाइनली जेफरी घर लौटा। उसके बाद उसने उस बॉक्स में से लुइस को बाहर निकाला। फिर से वो लुइस को लेकर मेन हाउस में पहुंचा, अपने बेडरूम में पहुंचा। फिर उसने लुइस को वहां ले जाकर सेक्सुअली असॉल्ट किया। अब जैसा मैंने आपको बताया था कि जो लुइस थी वो एक वर्जिन थी, और जब जेफरी को ये बात पता चली तो उसको ये बात बहुत ज़्यादा फ़नी लगी। उसने लुइस का बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाया और उसके बाद मल्टीपल टाइम्स उसके साथ रेप किया। अब जेफरी ने फिर से लुइस के हाथों में हथकड़ियाँ लगा दी और उसको बेड के साथ ही बांध दिया। अब जो लुइस थी वो बहुत ज़्यादा कोशिश कर रही थी कि उसे नींद ना आए, वो चाहती थी कि वो किसी तरह से ट्रिक लगाकर यहाँ से निकले, लेकिन अब क्योंकि वो दो दिनों से सोई नहीं थी, पिछली रात भी वो सो नहीं पाई थी, तो अब ऑटोमेटिकली उसको नींद आ गई। वो कुछ घंटों तक सो पाई। उसके बगल में ही जेफरी भी आकर सो चुका था। और उसके बाद अब डे थ्री आया।
अब जेफरी को दोबारा से बाहर जाना था, वो कुछ जॉब वगैरह करता होगा, वहाँ उसको जाना था। फिर उसने अब इस बार लुइस को बेड पर ही बंधा छोड़ दिया। उसने कहा कि मुझे बाहर जाना है। और इधर पीछे जो लुइस थी वो पूरे दिन बेड से बंधी रही। शाम का समय हो गया और जब जेफरी वापस आया तो उसने पाया कि क्योंकि लुइस सारा दिन घर में अकेली बंधी रही थी तो अब उसने बिस्तर गीला कर दिया था, क्योंकि ऑब्वियसली उसको टॉयलेट आई होगी। अब ये देखकर जेफरी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया, उसने उसको बहुत ज़्यादा पीटा। और एक बात मैं आपको और बता दूं कि जाने से पहले ये जो जेफरी था ये लुइस के मुंह में एक मेटल गैग ठूस कर गया था ताकि वो चिल्ला ना पाए, वो उसने खुद ही बनाया था। तो जब उसने पीटने के बाद ये मेटल गैग लुइस के मुंह से निकाला, तब उसने रियलाइज़ किया कि वो जो मेटल गैग था वो इतना ज़्यादा टाइट था कि लुइस के कुछ फ्रंट टीथ टूट चुके थे। अब आप खुद ही समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा पेनफुल रहा होगा लुइस के लिए। अब इसको पीटने के बाद जो जेफरी था वो बहुत अच्छे मूड में नज़र आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि वो कुछ बहुत बड़ा काम करके आया है। उसके चेहरे पर एक बहुत ही शैतानी स्माइल थी। वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था। उसने लुइस से कहा कि मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है। वो लुइस को लेकर अपने टीवी के सामने जाकर बैठ गया। टीवी पर न्यूज़ चल रही थी, उसमें एक स्टोरी आ रही थी कि एक घर है जो कि पूरी तरह से जल गया है। ये लोकल न्यूज़ थी और ये जो घर था ये उसी लोकल एरिया का था। अब जब लुइस ने न्यूज़ में उस घर को देखा तो उसने पाया कि ये जो घर उस न्यूज़ में जलता हुआ दिखाया जा रहा था ये उसका खुद का घर था। और पूरा दिन जो जेफरी घर से बाहर था वो कोई जॉब करने नहीं गया था, बल्कि वो सारा दिन लिविस का घर जलाने में बिजी था। अब आपको ये बात तो पता ही है कि लिविस के लिए वो घर कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। वो बचपन से पिछले 61 ईयर्स से उस घर में रहती हुई आई थी। वो एक रात भी कभी उस घर के बाहर नहीं रही। उसमें उसके सारे कीमती सामान थे, सारी पुरानी यादें थीं, उसके माँ बाप की जो भी धरोहरें थीं, उनसे जुड़ी हुई जो भी चीज़ें थीं वो सब उस घर में मौजूद थीं। उसकी फैमिली फ़ोटोज़ थीं। उन सबको जलाकर जेफरी अब राख कर आया था। वो बहुत ज़्यादा रोने लगी, उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और ये देखकर अब जेफरी बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। वो इतना ज़्यादा फ़नी पा रहा था इस चीज़ को कि वो ज़मीन पर गिर गिर कर हंस रहा था। उसको हर वो चीज़ फ़नी लगती थी जिससे किसी को दुख पहुँचे। इसका ये प्लान था कि जब ये लिविस के घर को जला देगा तो लोगों को लगेगा कि लिविस क्योंकि हमेशा अपने घर में ही रहती थी तो वो भी इस घर के साथ ही जल गई होगी और फिर कोई भी उसकी तलाश नहीं करेगा। तो एक तरह से वो अपने ट्रैक्स कवर कर रहा था। लेकिन शायद ये इस केस में एक अच्छी बात थी कि उसने लिविस के घर को जलाया था, क्योंकि इसी कारण से लिविस को बाद में ढूंढा जा सका। लेकिन हम उस घटना पर बाद में जाएंगे। अब धीरे धीरे एक दो दिन और बीते। जेफरी ने एक सिक रूटीन बना लिया था। जब वो सुबह उठता था तो पहले वो लुइस को सेक्सुअली असॉल्ट करता था। उसके बाद वो पूरे दिन के लिए लुइस को घर में ही छोड़कर बाहर चला जाता था। कभी कभी वो लुइस को उस ताबूत जैसे बक्से में बंद करके जाता था और कभी कभी उसको चेनों से बांध देता था, उसके मुंह में वो मेटल गैग ठूस देता था और इस तरह से लुइस सारा दिन बंधी हुई घर में पड़ी रहती थी।
अब जो जेफरी था वो धीरे धीरे कम नाराज़ नज़र आने लगा था। धीरे धीरे वो लुइस में विश्वास भी करने लगा था। वो उसको थोड़ी बहुत परमिशन देता था कि वो घर में घूम सके। हमेशा वो उसको चेन से बांध कर नहीं रखता था जब वो घर में मौजूद होता था, लेकिन उसके जो सेक्सुअल असॉल्ट थे वो बिल्कुल भी नहीं रुकते थे। वो उसके साथ बार बार रेप करता था। इसके अलावा लुइस को कभी कभी वो परमिशन देता था कि वो ओट मील भी सुबह में खा सकती है। अब इसके अलावा वो उसको फीड वगैरह तो कर ही रहा था, लेकिन ज़्यादा अच्छा खाना नहीं देता था। अब इधर जो लुइस थी वो सेक्सुअल असॉल्ट्स को बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। वो बिल्कुल नहीं चाहती थी कि उसके साथ रेप हो। अब उसने एक प्लान बनाया। जब लिविस बहुत छोटी थी तब उसकी माँ ने बताया था कि जब वो पैदा हुई तब वो एक ब्रोंकाइटिस जर्म के साथ पैदा हुई। ब्रोंकाइटिस एक सांस की बीमारी होती है जो कि अस्थमा जैसी ही होती है और वो छूत की बीमारी भी होती है। अब एक कारण ये भी था कि कभी भी लिविस ने किसी भी लड़के को किस नहीं किया था। उसे ऐसा लगता था कि वो अपनी बीमारी दूसरों को दे देगी और शायद इसी कारण से उसकी माँ ने उसे बेवकूफ़ बनाया हो ताकि वो इस तरह की हरकतें ना करे। अब क्या सच था क्या झूठ था ये तो पता नहीं, लेकिन अब लिविस ने अपनी इस बीमारी को हथियार बनाने का फैसला किया। अब नेक्स्ट टाइम जब जेफरी लुइस के पास आया तब लुइस ने ज़बरदस्ती अपना जो थूक था वो जेफरी के मुंह में ट्रांसफ़र कर दिया और उसके बाद जेफरी से बोली कि मेरे मुंह में ब्रोंकाइटिस जर्म है, मुझे ब्रोंकाइटिस की बीमारी है और अब वो बीमारी मैंने तुम पे पास कर दी है। अब ये सुनकर जेफरी बहुत ज़्यादा हंसने लगा। वो कहने लगा कि हाँ हाँ ठीक है, तुम्हारी बीमारी अब मुझ में आ गई है, मेरे अंदर ब्रोंकाइटिस के जर्म आ गए हैं, और ये कहकर वो हंसता रहा। उसके बाद वो रात को सो गया, लेकिन अगली सुबह जब वो सोकर उठा तब उसने फील किया कि वो बीमार पड़ चुका है। उसको बहुत ही तेज़ फीवर था, बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी और पूरी तरह से पीला पड़ चुका था। वो इतना ज़्यादा बीमार था कि वो बिस्तर से उठ भी नहीं पा रहा था। अब उसको लगने लगा था कि लुइस ने सच में उसे बीमार कर दिया है। हालांकि मुझे इस बात पर विश्वास नहीं है कि लुइस को ब्रोंकाइटिस था, क्योंकि वो इसकी कोई भी दवा वगैरह नहीं लेती थी। हो सकता है कि जेफरी किसी और कारण से बीमार पड़ा हो, लेकिन अब लुइस की बात सच हो चुकी थी। अब दो तीन दिन और बीते। इस दौरान जेफरी बहुत ज़्यादा बीमार रहा, लेकिन धीरे धीरे अब उसका लुइस के ऊपर ट्रस्ट बढ़ता जा रहा था। वो हर समय उसे चेन से बांध नहीं रहा था, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, और अब उसने उसको सेक्सुअली असॉल्ट करना भी बहुत ही कम कर दिया था। शायद वो उसके ब्रोंकाइटिस जर्म से सच में डरने लगा था। हालांकि वो अभी भी क्रीपी था। वो कई बार लुइस से कहता था कि तुम मेरी गोद में आकर बैठो टीवी देखते हुए। लुइस चुपचाप उसकी बात मान लिया करती थी, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि इसका मूड और ज़्यादा ख़राब हो और फिर वो उसके साथ कोई भी टॉर्चर करे। अब धीरे धीरे लुइस ने जेफरी से पूछना शुरू किया कि क्या तुम्हारे पास एक बाइबल है? जेफरी ने एक बाइबल उसको निकाल कर दी। ये जेफरी के माता पिता में से किसी की थी और अब लुइस अपना ज़्यादातर समय बाइबल पढ़कर बिताने लगी। उसको बाइबल मिल चुकी थी, वो थोड़ा सा खुश थी, लेकिन ये देखकर जेफरी उसका बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाता था और वो कहता था कि तुम अभी तक भगवान पर विश्वास करती हो, क्या मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा गलत नहीं किया कि अभी भी तुम्हें भगवान पर विश्वास है, भगवान ने तुम्हारी कोई भी प्रार्थना नहीं सुनी।
ऐसा लगता था कि जेफरी बहुत ज़्यादा रिलीजन पर फोकस्ड था, उसे शायद भगवान पर विश्वास नहीं था। शायद उसका जो बचपन था, जो कि एक बहुत ही स्ट्रिक्ट रिलीजियस हाउस होल्ड में बीता था, शायद ये उसी का परिणाम था। उसका भगवान पर से भरोसा उठ चुका था। अब क्योंकि हमें उसके चाइल्डहुड के बारे में कुछ भी पता नहीं है तो इस बारे में कुछ भी दावे से नहीं कहा जा सकता। अब लिविस जेफरी से कहने लगी कि मुझे घर लेकर जाओ, मुझे मेरा घर देखना है। लेकिन जेफरी हमेशा कहता था कि मैं तुम्हें वहाँ लेकर नहीं जाऊँगा, तुम्हें वहाँ कोई ना कोई देख लेगा। इसके अलावा जेफरी अब ये भी कहने लगा था कि ये सब कुछ मैं अपनी मर्ज़ी से नहीं कर रहा हूँ, मुझे किसी और ने पैसे दिए हैं ये सब कुछ करने के लिए। यानी कि अब वो लुइस की नज़रों में भी अच्छा बनने की कोशिश कर रहा था। एक बार जेफरी ने लुइस से ये भी कहा कि हम दोनों शादी कर सकते हैं। शायद ये लुइस से इसलिए शादी करना चाहता था क्योंकि शादी के बाद अगर लुइस उसके खिलाफ गवाही देती तो उसकी गवाही की कोर्ट में कोई भी वैल्यू नहीं होती। यही वहाँ का कानून था। इसके बाद एक दो दिन और बीत गए। अब जेफरी को फिर से दुकान तक जाना था, उसको कुछ ग्रोसरीज खरीदनी थी, लेकिन इस बार वो अपना पैसा नहीं खर्च करना चाहता था। उसने लिविस से कहा कि तुम इस बार पैसे दो। जब जेफरी लिविस का घर जलाने के लिए पहुंचा था तब उसने पहले उसकी चेकबुक वगैरह निकाल ली थी, उसका वॉलेट निकाल लिया था, उसके कार्ड्स वगैरह निकाल लिए थे। उसके बाद उसने उस घर को जलाया था। अब उसने लिविस से कहा कि इस चेकबुक में मुझे पाँच सौ डॉलर्स का चेक लिख कर दो। जेफरी को ऐसा लग रहा था कि वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है, लेकिन ये जो पूरी चेक सिचुएशन थी इसके कारण ही पुलिस ने बहुत जल्दी ही उसको पकड़ लिया। जेफरी ने बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बन के लिविस से कहा था कि तुम मुझे सेकेंड ऑफ फरवरी का चेक लिख कर दो। आपको शायद याद ही होगा कि उसने लिविस को फर्स्ट मार्च को किडनैप किया था और वो उससे एक महीने पहले का चेक मांग रहा था। उसे लग रहा होगा कि अगर पुलिस उसको पकड़ भी लेगी तो मैं कह दूंगा कि लिविस के जलकर मरने से पहले लिविस ने मुझे चेक दिया था। अब जैसा कि मैंने आपको पहले कहा था कि जब लिविस का घर इसने जलाया था तो शायद इस केस की सबसे अच्छी चीज़ उसने की थी। हालांकि ये लिविस के लिए एक बहुत ही बुरी चीज़ थी, लेकिन इसी कारण से वो इसकी कैद से छूट पाई। जब इसका घर इसने जला दिया तब पुलिस ने अब लिविस की तलाश शुरू की। उन्हें लिविस की जली हुई लाश कहीं भी उसके घर के मलबे से बरामद नहीं हुई और तब पुलिस समझ चुकी थी कि जो लिविस है वो अपने घर से मिसिंग है। अगर जेफरी लिविस के घर को ना जलाता तो पता नहीं कितने समय तक किसी को भी पता नहीं चलता कि लिविस गायब है, क्योंकि लिविस किसी से भी रिलेशनशिप नहीं रखती थी। अब जब जेफरी लिविस का चेक लेकर उसके बैंक में पहुंचा तो बैंक को तो पहले ही खबर थी कि उनकी जो कस्टमर है लिविस वो गायब है। बैंक ने तुरंत ही पुलिस को इन्फॉर्म किया, बताया कि यहाँ पर जेफरी मैक्सवेल नाम का एक व्यक्ति आया हुआ है, उसके हाथ में लिविस का दिया हुआ चेक है। अब पुलिस ने इस जेफरी की हिस्ट्री चेक की। उन्होंने पाया कि इसकी एक जो वाइफ है वो मिसिंग है, अभी तक वो नहीं मिली है और उससे पहले उसने उसी वाइफ की गला काटकर हत्या करने की भी कोशिश की थी। अब पुलिस को ये व्यक्ति क्योंकि पता ही था कि काफ़ी शेडी है, इन्हें उसके ऊपर शक होने लगा। उन्होंने कहा कि ठीक है, हम इसको चेक करते हैं। उसके बाद ट्वेल्थ ऑफ मार्च 2011 में, यानी कि किडनैपिंग के 12 डेज़ के बाद, पुलिस जेफरी के घर पर पहुंची।
जिस समय पुलिस इनके घर पर पहुंची, उस समय जो लुइस थी वो एक बहुत ही बेकार कंडीशन में ज़मीन पर बैठी हुई थी। वो ज़मीन पर बैठकर बाइबल पढ़ रही थी। दूसरी तरफ जो जेफरी था वो आराम से सोफ़ा पर बैठकर टीवी देख रहा था। तभी अचानक से इन दोनों को ही दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से खटखटाने की आवाज़ें आने लगीं। पहले तो जेफरी ने इन आवाज़ों को इग्नोर कर दिया, वो एक बहुत ही एंटी सोशल व्यक्ति था, वो दरवाज़ा खोलना नहीं चाहता था। लेकिन जब दोबारा से ज़ोर ज़ोर से दरवाजे पर नॉक होने लगी तो वो इवेंचुअली उठा। उसने उठने के बाद लिविस से कहा कि ऐसा है कि कोई भी दरवाजे पर है, लेकिन तुम्हें चुप रहना है, अगर तुमने थोड़ी सी भी आवाज़ निकाली तो मैं तुम्हारी हत्या कर दूंगा। उसके बाद जेफरी आराम से उठकर गया, उसने दरवाज़ा खोला और जब उसने दरवाज़ा खोला और जब उसने दरवाज़ा खोला होगा तो सामने जब पुलिस ऑफिसर्स को देखा होगा तो उसके चेहरे पर जो एक्सप्रेशंस आए होंगे वो देखने लायक होंगे। मैं उनको ज़रूर देखना चाहूँगी, लेकिन ऐसी कोई पिक्चर मौजूद नहीं है। तो इन दो पुलिस वालों को देखकर जेफरी बहुत ज़्यादा सकपका गया। इन ऑफिसर्स ने जेफरी से पूछा कि क्या तुम किसी लिविस पियर्सन को जानते हो? तब जेफरी ने कहा, काफ़ी सोचने की एक्टिंग करते हुए, कि हाँ, एक लुइस पियर्सन तो थी, वो मेरी पड़ोसी थी, लेकिन ये बहुत पहले की बात है। और उसके बाद लेकिन पुलिस वाले उससे क्वेश्चनिंग करने लगे, उन्हें पता था कि ये लिविस का चेक लेकर घूम रहा था। अब जेफरी तरह तरह के बहाने बनाने लगा। पुलिस ऑफिसर पूछने लगे कि क्या तुम जानते हो कि इस समय लिविस कहाँ रह रही है, उसका घर जल गया है, हमें उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। इधर जो लिविस थी, जब उसने अंदर से कुछ लोगों की आवाज़ सुनी तो उसे लगा कि शायद दरवाजे पर कोई है, शायद वो मेरी हेल्प कर सके। फिर उसने चुपचाप खिड़की से झाँका तो उसे शेरिफ लिखी हुई एक गाड़ी बाहर खड़ी हुई नज़र आई। वो समझ गई कि ये पुलिस वाले हैं। अब वो तुरंत बाहर की तरफ दौड़ी। दरवाजे पर जेफरी और पुलिस वाले खड़े हुए थे। वो दरवाजे से बाहर भागी और पुलिस वालों से जाकर टकरा गई। वो तुरंत ही कहने लगी कि मैं हूँ, मैं हूँ, आप मुझे ढूंढने आए हैं क्या? अब पुलिस वालों ने जब उसको देखा तो उसको देखते रह गए। वो पहचाने ही नहीं कि ये वही औरत है जिसकी हम तलाश कर रहे हैं, क्योंकि वो अपनी फ़ोटो से बिल्कुल डिफरेंट नज़र आ रही थी। जो लुइस पियर्सन थी उसका चेहरा पूरी तरह से सूजा हुआ था, उसकी आंखें सूजी हुई थीं, ऐसा लग रहा था उसने कई दिनों से खाना नहीं खाया है, क्योंकि ये जो जेफरी था ये ठीक से लुइस को खाना भी नहीं देता था। उसके पूरे शरीर पर जगह जगह कट्स लगे हुए थे और पूरा शरीर नील के निशानों से ढका हुआ था। अब उन्होंने तुरंत ही लुइस को सेव किया, उसे गाड़ी में ले जाकर बिठाया और इधर दूसरी तरफ जेफरी को ज़मीन पर गिराकर उसे ज़बरदस्ती पिन करके गिरफ्तार कर लिया गया, उसके हाथों में हथकड़ियाँ डाल दी गईं। अब बाकी पुलिस ऑफिसर्स भी आए, उन्होंने इसके घर की तलाशी ली तो उन्होंने पाया कि इसके घर में बहुत ज़्यादा सेक्स टॉयज़ थे। साथ ही ये जो सेक्स टॉयज़ थे इनमें जगह जगह खून लगा हुआ था। इसके घर से एक लोडेड पिस्टल भी मिली, हथकड़ियाँ मिली, शैकल्स मिले। इसके अलावा वो कॉफिन मिला जिसके अंदर ये लुइस को कैद करके रखता था। इसके अलावा वो डियर स्किनिंग डिवाइस मिली और साथ ही एक बहुत बड़ा कलेक्शन मिला डिस्टर्बिंग मूवीज़ का। ये सेक्स स्लेव की फेटिश मूवीज़ थी, मैगजीन्स थी और इसका घर इतनी बुरी बुरी चीज़ों से भरा हुआ था जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते।
इधर लुइस को तुरंत ही हॉस्पिटल ले जाया गया। वो एक बहुत ही बैड कंडीशन में थी। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि उसका जो शोल्डर था वो डिसलोकेट हो चुका था और ऐसे डिसलोकेटेड शोल्डर के साथ वो बारह दिनों से उस घर में रह रही थी। आप समझ ही सकते हैं कि उसको कितना ज़्यादा दर्द हो रहा होगा। इसके अलावा अब जो जेफरी था उसको क्वेश्चनिंग के लिए पुलिस स्टेशन ले जाया गया। ये जो जेफरी नाम का व्यक्ति था ये बहुत ज़्यादा फोर्थ कमिंग था। ये खुद ही उछल उछल कर सारे क्वेश्चंस का जवाब दे रहा था। उसे पता था कि उसका गेम ख़त्म हो चुका है, अब वो जेल जाने वाला है, इसलिए वो अपनी सारी फैंटेसीज आराम से पुलिस वालों को बता रहा था। वो बता रहा था कि मेरे को सेक्स स्लेव बनाना बहुत पसंद है, मैं इस तरह की मूवीज़ देखता था, मैं सोचता था कि मैं किसी व्यक्ति को दास बना के रखूं, मैंने अपनी ये फैंटेसी अब पूरी कर ली है।
To to try on somebody? I mean, is it?
I guess a little bit of fantasy, a little bit of everything.
I've been thinking about some way you're gonna get out of this.
What was even talking about getting married?
You was talking about getting married to kind of make it look.
Yeah. Well, if it was married, she figured she she she, she couldn't be forced to testify against me.
इसने ये भी बताया कि मैं उससे शादी करना चाहता था ताकि ये कोर्ट में मेरे अगेंस्ट टेस्टिफाई ना कर पाए। फिर 14 फरवरी 2012 से जेफरी का ट्रायल शुरू हुआ। अब तक तो जेफरी काफ़ी आगे बढ़ चढ़कर सारे सवालों का जवाब दे रहा था, लेकिन अब जबकि उसका ट्रायल शुरू हुआ तो उसने नॉट गिल्टी प्लीड किया, यानी कि उसने कहा कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। लेकिन जो प्रोसिक्यूशन था उनके पास बहुत ज़्यादा सबूत थे। इसके अलावा उसके घर से इस तरह का सामान मिला था, इस तरह के टॉयज़ मिले थे, टॉर्चर डिवाइसेस मिली थी। इसके अलावा लिविस का स्टेटमेंट भी था, तो अब चाहे वो कुछ भी कहता उससे कुछ होने वाला नहीं था। इसके अलावा आपको याद होगा कि जो उसकी फर्स्ट वाइफ थी रीटा, जिसने उससे दोबारा से शादी कर ली थी, उसकी एक फ्रेंड के साथ भी जेफरी ने रेप किया था। वो पुलिस के पास भी गई थी, लेकिन बाद में वो केस रफा दफा कर दिया गया। वो भी कोर्ट में आई, उसने इसके खिलाफ गवाही दी। साथ में ही रीटा की वो दोनों बेटियां जिसके साथ इसने छेड़छाड़ की थी वो भी सामने आई। उन्होंने भी कोर्ट में इसके कैरेक्टर को खुलकर बताया कि किस तरह का व्यक्ति है। हालांकि इन तीनों ही व्यक्तियों को न्याय नहीं मिला क्योंकि ये तीनों केसेस अब नहीं चलाए जा सकते थे, लेकिन फिर भी कोर्ट के सामने आकर गवाही देना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। इससे इस केस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ा। लेकिन फाइनली फिर लिविस स्टैंड पर आई। ये जो लिविस नाम की महिला थी जिसको बारह दिन की कैद में रखा गया था, ये सामने आने में बहुत ज़्यादा घबरा रही थी, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये बहुत ज़्यादा सोशल नहीं थी, बहुत सामने नहीं आती थी, वो बहुत ज़्यादा डरी हुई थी। लेकिन उसको अपनी बहादुरी दिखानी ही थी, क्योंकि अगर वो सामने नहीं आती तो शायद जेफरी को सज़ा नहीं मिलती। वो चाहती थी कि वो जेफरी के खिलाफ गवाही दे और जेफरी कभी भी जेल से ना छूटे।
उसने कोर्ट में सामने आकर बताया कि उसने किस तरह का दर्द झेला उस कैद में रहते हुए और उस कैद से निकलने के बाद भी। उसने कहा कि वो अभी भी अपने कंधे के दर्द से परेशान है, हालांकि अब उसके शोल्डर को फिक्स कर दिया गया है, लेकिन फिर भी उसके हाथों में बहुत ज़्यादा पेन रहता है। उसकी जो उंगलियां हैं उसमें परमानेंट लिगामेंट डैमेज हो चुका है, उसकी कुछ फिंगर्स काम नहीं कर रही हैं। इसके अलावा उसका जो घर था जिसमें वो बचपन से रही थी उनको जलाया जा चुका है, अब उसके पास रहने के लिए कोई घर नहीं है और अगर घर हो भी जाता है तो वो उसका अपना घर नहीं होगा। जितना उसे अपने घर से प्यार था अब उसको नहीं मिल सकता। साथ ही उसके पास तीन बिल्लियाँ थी, जैसे मैंने आपको बताया था। तो जेफरी ने उस घर के साथ साथ उसकी तीनों बिल्लियों को भी जलाकर मार दिया था। ज्यूरी को सिर्फ एक घंटा लगा इसकी किस्मत का फैसला सुनाने में। इन्होंने जेफरी मैक्सवेल को सारे तीनों चार्जेस का गिल्टी पाया। इन्होंने इसको तीन लाइफ सेंटेंसेस की, यानी कि तीन उम्र कैद की सज़ा सुनाई और उसके बाद इसको शैकल्स यानी कि बेड़ियाँ पहनाकर वहाँ से ले जाया गया और जेल में बंद कर दिया गया। फाइनली इस आदमी को सज़ा मिली जो कि इतने समय से कानून के शिकंजे से बचता आया था। जस्टिस तो हो चुकी थी, लेकिन सब व्यक्तियों को ये जस्टिस नहीं मिली थी। हो सकता है कि लिविस को थोड़ी बहुत जस्टिस मिल गई हो, लेकिन पहले जितने भी लोगों के साथ इसने गलत किया था शायद उन्हें कभी भी न्याय नहीं मिल पाएगा, क्योंकि हमें मार्था का केस भी याद करना पड़ेगा जो कि 1992 में गायब हो गई थी और अब जबकि उसको सज़ा मिली थी तब तक मार्था को गायब हुए करीब 20 साल हो चुके थे, लेकिन अभी तक उसकी कोई खबर नहीं थी। उसकी ना कोई डेड बॉडी मिली, ना कोई खबर मिली। कोई भी नहीं जानता है शायद जेफरी के अलावा कि मार्था के साथ क्या हुआ। अभी भी ये जो केस है ये cold case है, इसके बारे में जेफरी ने कभी भी किसी को भी नहीं बताया। इसके अलावा पुलिस को जेफरी पर शक है कि उसने कुछ और महिलाओं को भी गायब किया। ये जो महिलाएं हैं ये उसी एरिया से गायब हुई थीं जिसके आसपास जेफरी रहा करता था। इनके घरों को भी बाद में जला दिया गया। इन महिलाओं की भी ना कोई डेड बॉडी मिली, ना कोई खबर मिली। इन केसेस का शक भी अब इसी के ऊपर जा रहा है, लेकिन पुलिस कोई भी एविडेंस नहीं ढूंढ पाई है जो कि इन महिलाओं को जेफरी से लिंक कर सके। ऐसा माना जाता है कि ये जो जेफरी नाम का व्यक्ति था ये शायद एक serial killer था। अब अगर हम लुइस की बात करें तो अब वो अपने अर्ली सेवेंटीज़ में है। वो जिस चर्च में रेगुलरली जाया करती थी उस चर्च ने उसके लिए सेवेंटी थाउजेंड डॉलर्स का एक फ़ंड रेज़ किया। उसके बाद ये जो पूरा फंड था उन्होंने लुइस को दिया। लुइस ने उस पैसे से अपने लिए एक ट्रेलर ख़रीदा, यानी कि एक गाड़ी जैसी होती है जिसमें सारी सुविधा होती है, आपने देखा होगा। अब वो उस ट्रेलर में ही अपनी उस ज़मीन पर रहा करती है जहाँ पर कभी उसका घर हुआ करता था। अब इस घटना के बाद जो लुइस है उसमें काफ़ी बदलाव आ चुका है। अब वो अपनी कम्युनिटी के लोगों के साथ ज़्यादा इन्वॉल्व रहती है।
वो कहती है कि अब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे लोगों से घुलना मिलना काफ़ी पसंद है और अब मेरी पर्सनैलिटी बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी है और अब लोग भी लुइस की बहुत ज़्यादा केयर करते हैं। लोग उसका वेलफेयर चेक करने के लिए आते हैं, वो देखने आते हैं कि वो ठीक है या नहीं है। उसके बहुत सारे फ्रेंड्स बन चुके हैं और अब उसका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता जा रहा है। अब वो जिस चर्च में जाया करती है वहाँ पर वो गाना भी गाती है और साथ ही पियानो भी बजाती है। गाना मतलब कि भजन वगैरह जो इस तरह के सॉन्ग होते हैं, इस तरह के सॉन्ग अब वो वहाँ पर गाया करती है और अब उसको लोगों से मिलने में, जैसे मैंने आपको बताया, हेजिटेशन नहीं होता। अब इस स्टोरी में इतना ही। इस स्टोरी के बारे में मेरे पास इतनी ही इन्फॉर्मेशन है। आप लोग मुझे बताइए मेरी स्टोरी आपको कैसी लगी। साथ ही स्टोरी को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for listening to my stories. Thank you so much.